Good morning friends, online e-lecture की अनुरत संखला में आप सभी का स्वाज़त हैं। मैं शोबा वर्मा प्रवक्ता पॉस्ट्यूम डिजाइन एंड ड्रेस मेकिन जी आर डबलुटीजी जूदपूर। Students, पिछले वीडियो में आपको Hand Swing Middles के बारे में बताया गया था। आज हम Machine Swing Middles के बारे में जानकारी देंगे। Machine Swing Middles मनुश्यों की मूलबूत आवसक्ता मैंसे एग है कपड़ा, अर्था, फैब्रिक। फैब्रिक के द्वारा ही हम विपिंद प्रकार तथा डिजाइन के वस्त्रों का निर्मान करते हैं। वस्त्रों निर्मान हेतु हमें Needled की आप्षक्ता होती हैं, जो की खाद तत्था Machine दौनों प्रकार की होती हैं। Machine में काम आने वाली Needleds, स्टील की बनी होती हैं, जो की विपिन प्रकार एवन साइजेस में करेलू उपीयोगी Machine वो industrial swing Machine के लिए निर्मित होती हैं। इन needles की size एवं मोटाई का चयन, yarn of fabric and size of thread पर निर्बर करता है। चितने ज़्यादा नमबर की सुई होगी वह उतनी ही thick point and multi needle होगी। मसीन में यूज आने वाली within needles का चयन, मसीनों की फ्रकार एवं मोडल नमबर पर depend करता है। इस slide में दिखाए गए चित्र में needle की anatomy पताई गई है। उद्योगों तथा गरेलू उप्योग में आने वाली मसीन की सुईयां कई प्रकार एवं sizes में होती हैं, जो सुच्चीबत रूप से इस प्रकार हैं। Ball Point Needles, Embroidery Needles, Sharp Point Needles, Universal Point Needles, Denim Needles, Leather Needles, Stretch Needles, Twin and Triple Needles, Serger or Industrial Needles, Wing Needles, Top Stitching Needles। Ball Point Needles, यह rounded tip की needle है, जिनका उप्योग knit or net fabric अर्थात जाली तार कपड़े की सिलाई येतू किया जाता है। यह 10 to 16 number की size में होती हैं। Embroidery Needles, यह extra large eye की needles होती है, जो fabric पर machine embroidery करने के लिए प्रियोग में ली जाती है। यह दागों को टूपने से रोपती हैं, तथा 10 से 14 number की sizes में मिलती हैं। Sharp Point अथवा Microtex Needles, यह universal needle की अपेक्षा बहुत पतली एवं तेजदार वाली होती है, जो की fine quality के woven fabric पर सिलाई हेतू उप्यूथ होती है। यह quilting तथा applic work के लिए भी यूज की जाती है। यह 8 से 9 number की sizes में मिलती हैं। Universal Point needles जैसा की नाम से ही पता चलता है कि इस श्रैनी की needles घरेलू उप्यों की मसीनों के लिए प्रियोग में ली जाती है। इस needle का आकार वर लंबाई, अन्य needles की तुलना में long वर pointed होता है। इस needle की मुख्य विशेशता यह है कि यह सुई flat face वाली होती है, जो यह सुनिस्चित करने में help करती है कि सुई सही तरीके से मसीन में fit हुई है अत्वा नहीं। यह woven तथा knitted fabric की सिलाई हे तु यूज की जाती है जो की 8 से 19 नमबर तक होती है। denim अत्वा jeans needles यह बहुत पतली आई की strong वर sharp pointed needles होती है, यह अपने नाम के according ही denim तथा jeans जैसे heavy woven fabric की stitching हे तु यूज की जाती है, यह 10 से 18 नमबर की sizes में मिलती है। leather needles इस प्रकार की needles त्रिकोर्निय पॉइंट वाली होती है, जो की leather वर non woven fabric में सिलाई के समय बड़ा एवं clean haul बनाने में सक्षम होती है, यह 12 से 18 नमबर की होती है। stretch needles यह spandex के समान खिंचाव वाले fabric की सिलाई में यूज की जाती है, इस प्रकार की needles विशेश प्रकार की चाप व आई के साथ round tip वाली होती है, जो मसीन में दागों को छोड़ने अत्वा लांगने से रोपती है, अत्व यह lightweight knitted fabric की सिलाई हेतु उप्युक्त होती है, यह needle 11 से 14 नमबर तक होती है, twin and triple needles जत्सा की आप चित्र में देख रहे हैं, इस प्रकार की needles pair and group में बनी होती है, जिसमें एक साथ दो या तीन needles जुड़ी होती है, प्रायर इनका प्रियोग garment को decorative बनाने के लिए double top stitch एवं triple top stitching में किया जाता है, twin needles 1.6 to 4.0 की साइज में तथा triple needles 2.5 से 3.0 की साइज में मिलती हैं, दोनों needles मुख्यत denim and stretchable garment की decorative stitch में यूज की जाती है, सर्जर अथ्वा industrial needles इस प्रकार की सुईयां सिर्फ fabric की row edges को overcast and overlock करने में यूज की जाती है, Wing needles यह large size की needle है, जिसके प्रियोग से सिलाई के बाद कपड़े में बड़े बड़े hole बन जाते हैं, इस needle की सरंचना ही ऐसी होती है कि needle आई के fabric के संपर्क में आते ही open hole बन जाता है, जैसा की आप चित्र के अंदर देख रहे हैं, अतर इसका प्रियोग prior वस्त्रों की hem line, border, edge finishing and decorative purpose से किया जाता है, यह 16 से 20 नमबर की size में आती है, यह असाधारण sharp point की तथा very large eye वाली needles है, जो leather जैसी मोटी weaving वाले कपड़ों को decorative सिलाई लगाने में यूज़ की जाती है, यह दिखने में leather needle के समान ही दिखती है, जो की 12, 14 and 16 नमबर की size में होती है, I hope कि आपको messy needles के बारे में समझ में आया होगा, next lecture में हम threads के बारे में चर्चा करेंगे, तब तक के लिए स्वस्त रहें, सुरक्सित रहें, Thank you.